वेल, दोस्तों हमारी पहली अपडेट है टीवी शो RADHA MOHAN से, जहां पर खेल खेल में Tulsi ने मोहन के अंदर तो प्रवेश कर लिया है, लेकिन Tulsi की आत्मा अब कुछ ज्यादा ही बेकाबू होती जा रही है और बिगड़ती जा रही है मोहन की हालत भी। और अब इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए घर के अंदर बुला लिया एक तांत्रिक बाबा को, जो कि झाड़ फूक करके मोहन को फिर से ठीक कर देंगे। तो जैसे ही तांत्रिक बाबा मोहन के पास नींबू रखते हैं और फिर उसको चाकू से काटते हैं तो वो नींबू लाल हो जाता है, जिसे देखकर सभी लोग चौंक जाते हैं, खासकर दामिनी और उसकी माँ। और ये देखकर तो सच में ऐसा लगता है कि Tulsi की आत्मा ने मोहन के अंदर सच में प्रवेश कर लिया। लेकिन इसके पीछे की सच्चाई मैं आपको बता दूं कि ये सब कुछ मोहन ने किया है। मोहन ने पहले से ही नींबू के अंदर सुई से लाल रंग भर दिया था ताकि जब इस नींबू को काटा जाएगा तो दामिनी भी वहीं पर ही होगी, जिसे देखकर दामिनी घबरा जाएगी। और यही था मोहन का प्लान, क्योंकि मोहन को किसी भी हालत में एक हफ्ते के अंदर अंदर दामिनी के खिलाफ सबूत इकट्ठे करने होंगे ताकि वो दामिनी को एक्सपोज कर सके। और इसलिए मोहन दामिनी को मेंटली टॉर्चर कर रहा है। और इसके बाद भी आपको काफी ज्यादा हंगामा देखने को मिलेगा। तो गाइस इसके बाद हमारी अगली अपडेट है कैसे मुझे तुम मिल गए शो से, जहां पर अमृता ने एक मिलावटी जूस पी लिया है जिसमें एक नशीला पदार्थ है। और ये नशीला पदार्थ आप समझ जाओ कि क्या ही होगा, वही है जिसे अमृता ने पानी समझ के पी लिया, वो भी एक गिलास नहीं दो तीन गिलास। और इसके बाद अमृता की विराट से तू तू मैं मैं शुरू हो जाती है। और इससे पहले भी विराट का जो हाथ है वो गर्म चाय से जल जाता है, जिसका सीधा नाम अमृता पर ही आता है। और वहीं राजवीर एक बार फिर किसी तरह बच जाता है। तो आगे काफी सारे ट्विस्ट आने वाले हैं जो देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा। और एक सबसे बड़ा ट्विस्ट ये भी है कि अमृता ने कोर्ट में जाकर अपने पिता से अपनी माँ के सारे काम का हिसाब मांग लिया है, जो अमृता के पिता को चुकाना ही पड़ेगा। और किस तरह अमृता इस मुसीबत से निकलेगी ये देखना होगा काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग। और इसके बाद हमारी अगली अपडेट है जो कि काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। तो भाई अगले साल से क्या होने वाला है कि ZEETV और सोनी टीवी और इनके जितने भी चैनल है ना वो अगले साल से आपस में मर्ज हो जाएंगे, यानी 2024 से आपस में मिल जाएंगे। और इसी के साथ क्या कुछ नया देखने को मिलेगा, कौन कौन से नए शो आएंगे, ये भी जल्द ही पता चलेगा। और साथ ही एनटीवी और एनटीवी के जितने भी टीवी शोज होंगे वो भी मर्ज हो जाएंगे। तो गाइस ये थी हमारी latest update. और इस तरह की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ ही वीडियो को लाइक भी कर देना और साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कर देना ताकि फ्यूचर में मैं कोई भी लेटेस्ट वीडियो डाले तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।